दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bank nifty 50 की किस प्रकार से आपको calculate करना चाहिए इस वीडियो में यही दिखने वाले हैं तो वीडियो को पूरा देखें कि वीडियो बहुत important होने वाला है अभी आप देख सकते हैं निप्टी 50 का चार्ट जो लगा है सॉरी बेंक निप्टी का चार्ट लगाया हुए आपकी स्क्रीन में यह है डेली टाम फ्रेम पर आप देख सकते हैं धर पर इसका जो हमें अभी दिख रहा है रेजिस्टेंस वो इस लेबल के आस पास है और रेजिस्टेंस लेबल पर ही अभी ट्रेट कर रहा है इस लेबल पर तो आप देख सकते हैं बेंक निप्टी इसी लेबल पर आप इससे रेजिस्टेंस लेना स्चार्ट कर चुका है और आप इधर पर देख सकते हैं इसकी जो डेट केंडल हो सकते हैं क्योंकि आप इधर भी देख सकते हैं जो आज इसने बैंक लिप्टी ने वापस जब क्लोज किया है तो इसने एक inverted hammer pattern form किया है और इसने जो कल high लगया था उसी को touch करकी नीचे की तरफ लगया है तो हमें ये candle active होती हुई दिख रही है लेकिन अगर कल market इसी level के आसपास open होता है और कोई projection form करता है दरपे अगर projection form करने के बाद नीचे की तरफ निकलता है तब आप selling के लिए जा सकते हैं वागि आपको support देखना है क्योंकि जब market एक support में होता है तब market में जब uptrend में होता है market तो हर support काम करता है और जब market selling में होता है तब हर resistance काम करता है तो आपको यही देखना है क्योंकि market में अभी support है जो daily time frame पे उसको break नहीं किया है market ने तो सबसे पहले हमें इसी को देखना है जब तक यह break नहीं करता है तब तक हम अपना mind को negative नहीं रखते हैंगे और selling के लिए ज़्यादा try नहीं करेंगे अगर option selling करना है तो option selling कर सकते हैं क्योंकि market में अभी यह uptrend है और इसी को projection को follow करते हुए market चल रहा है daily तो इसको जरूर आपको ध्यान में रखना है और trade करना है इसको ध्यान में रखते हुए और जब इसको break करने के बाद नीचे की तरफ नकिलेगा तब हमें अच्छी target देखने को मिलेंगे जो इसका support देखेगा वो हमें इस level के आसपास देखने को मिलेगा क्योंकि इसी level पर इसने बड़ा time मिताया है तो यह important support होने वाला है हमारे लिए 43,600 को level यह हमें बहुत important support होने वाला है daily time frame पर देखेंगे अगर तो क्योंकि इस level पर आने के बाद जो possible है कि इस level पर आने के बाद वापस से correction कर सकता है अगर इधर से selling होती है start तो इस level पर आने के बाद confirm correction होगी इधर पर तो कुछ प्रकार से आप bank nifty को देख सकते हैं बाकि आपको यही देखना है इस level पर resistance है और इस level पर इस trend line को follow करते हुए आ रहा है और इस level पर support है इसका तो कुछ इस प्रकार से आप डेली टाम फ्रेम पर इने bank nifty को देख सकते हैं अब हम देखेंगे पंदरा मिनट के टाम फ्रेम पर किस प्रकार से आपको करना चाहिए आप देख सकते हैं वी जो चार्ट देख रहे हैं आप यह पंदरा मिनट का चार्ट है इसमें आप देख सकते हैं बैंक निप्टी वी अचको शिप्रकार से पहले उपन हुआ तकल उपन हुआ था इस level पर और इस ने एक रियाट केंडल फॉर्म की थी धर पर कहीं पहलो चुगा था और आज जो बैंक निप्टी ओपन हुआ था वो इस लेवल पर उपन होने के साथ साथ ऊपर की तरफ हाई लगाया हाई लगाने के बाद अधर से धीरे-धीरे करके नीचे की तरफ जाना इस्टार्ट किया और इसने बापेस से उसी हाई पर आने के बाद नीचे की तरफ जाना स्टार्ट किया और इस पंद्रामेट की जो केंडल बनाई है इसने बहुत बढ़ी केंडल बनाई है जिसमें की लगबख प्स पॉइंट की केंडल बनाई है और अच्छी खासी ग्रावट दिखाई ही उसमें तो हमें लगता है कि इस लेवल के अगर नीचे कल बैंकिंटी वापस से नीचे की तरफ ओपन होता है तो आप नीचे की तरफ मुमेंटम होता हुआ देखने को मिल सकता है और अगरकल इसी लेवल की ऊपर ऊपन होता है अगर बैंक निप्टी तो हमें positive momentum होता हुआ देखेगा लेकिन जो हमें उम्मीद देख रही है भी बैंक निप्टी में वो इसी की तरफ देख रही है कि negative direction में momentum कर सकता है वैंक निप्टी क्यों की काई दिनों से निप्टी एक regular projection फॉर्म करते हुए कुछ इस प्रकार से चल रहा है तो हम देखने में यही है कि इस लेवल की नीचे की तरफ अगर कल ट्रेट करता है वैंक निप्टी तो नीचे की तरफ ग्रावट होती हुई हमें देख सकती है तो कुछ इस प्रकार से आपको वैंक निप्टी को कल ट्रेट करना है अब हम देखेंगे निप्टी 50 को कि इस प्रकार से आपको कल निप्टी 50 को ट्रेट करना चाहिए अभी आप Nifty 50 का चार्ट देख सकते हैं इसमें आप देख सकते हैं इसी लेवल पर इसकी Selling है और इसी लेवल पर आने के वाज़ित ने Rejection लेना स्टार्ट किया है अगर Rejection नहीं लिया होता इसने तो अच्छा क्लोस किया होता इसी लेवल की आसपास क्लोस किया होता तो हमें यह कनफॉर्म था कि यह Registance ब्रेक करेगा और कनफॉर्म था कि यह Registance ज़्यादा पावरफुल नहीं है लेकिन इसने जो कोई इसका दियान रखना है जब तक 10 लाइन को ब्रेक नहीं करता तब तक मार्किट को सपोर्ट कि फारम में देखना है और इसका जो हमारा सपोर्ट है important सपोर्ट इस लेवल के आसपास है इसका important support इस लेवल पर आपको support होदा हुआ देखेगा बैंक 9050 जो support है वो 19500 के लेवल के आज पास इसके important support है तो आपको इसको जरूर याद रखना है अगर इस लेवल पर आता है रिटेस्ट करने के लिए और इस लेवल पर वापस उपर की तरब जा सकता है क्योंकि ये important support है इस लेवल पर इसना time बिताया है तो ये हमारा daily time frame पर important support है तो आपको इसको किस पर कार से कल trade करना चाहिए इसको हम देखते हैं अब हम इसका चार्ट चेंज करके 15 मिट की time frame पर लगाते हैं 15 मिट की time frame पर आप देख सकते हैं पहले ये कुछ projection फॉर्म करके ऊपर की तरफ गया है और बापस से जब इसने नीचे की तरफ close किया है तो इसने बहुत बड़ी red candle फॉर्म की है तो हमें ये sign negative दिख रहा है और मूड बापस से positive रहेगा तो आपको यही देखना है अगर कल मार्केट इसी लेवल की नीचे की तरफ open होता है और कोई projection फॉर्म करके नीचे की तरफ नकलता है तो आप नीचे की तरफ trade देख सकते हैं market में तो कुछ इस प्रिकार्ट से आपको trade कर सकते हैं 5050 को और जो हम लेवल के आसपास देखेगा कि यही सपोर्ट आपको सपोर्ट करता हुए देखेगा आपको लगवख 19500 के लेवल पर आपको important support देखेगा अगर धीरी धीरी करके projection फॉर्म करके नीचे की तरफ आता है तो इस गैप को जरूर फिल करेगा नेपको इस गैप को trade करना है सब्सक्राइब कीजिए मलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद है